हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम एक रोड मैप टाइमलाइन बनाएंगे जो कि कर्व्ड रोड होगा और ये काफ़ी इजी डिज़ाइन है और दिखता भी बहुत अच्छा है। इसके लिए हम लोग सिर्फ एक लाइन यूज़ करेंगे और उसी को हम मॉडिफाई करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लीजिए एक नया स्लाइड। लेआउट को हम लोग यहाँ पे ब्लैंक कर देंगे ताकि चीज़ें ड्रॉ करने में थोड़ा ईजी हो जाए। फिर राइट क्लिक करें और जो यहाँ पे ग्रिड एंड गाइड्स हैं उसमें जाएं और स्नैप टू या फिर डिस्प्ले ग्रिड इनको आप ऑन कर दीजिए, तो उससे आपको एक ग्रिड दिखेगा। और फिर इंसर्ट में जाएं, शेप्स में जाएं और जो लाइंस का एक ऑप्शन होता है ना, जो हमारा कैटेगरी है, उसमें आप कर्व्ड शेप को सिलेक्ट करें। लास्ट से थर्ड होगा वो उस रो में, आप उसे सिलेक्ट करें। फिर एक सिस्टमेटिक लाइन बनाने के लिए जैसे आपने किसी भी पॉइंट पे क्लिक किया, उसके बाद बेस्ट होता है एक स्क्वायर शेप में ड्रॉ करना। तो जैसे थ्री डॉट्स मैंने अपने राइट साइड में काउंट किए और थ्री ऊपर की तरफ और क्लिक किया, फिर थ्री राइट में, फिर थ्री नीचे की तरफ। तो बेसिकली एक थ्री बाई थ्री के स्क्वायर के जो डायगनल्स हैं उन पे मैं सिलेक्ट कर रही हूँ और जैसे ही आप क्लिक करके अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक ऐसा वेव नज़र आएगा। और जब ये एंड हो जाए तो आप डबल क्लिक कर दीजिए। इसके बाद इसे कंट्रोल सी कंट्रोल we यानी कॉपी पेस्ट करेंगे हम लोग। तो अब हमारे पास दो लाइंस हैं जो बिल्कुल एक जैसी दिखती हैं। इसके बाद एक जो लाइन है वो हमारा बनेगा रोड और दूसरी होगी जो बीच में वाइट लाइन होती है वो वाली। तो किसी भी एक लाइन को सिलेक्ट करें। अब क्योंकि ये रोड बनने वाला है तो आप ब्लैक, ग्रे कोई भी एक कलर चूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद अब इसकी विड्थ हमें इंक्रीज़ करनी है। तो जब आप विड्थ में जाएंगे तो यहाँ पे मैक्सिमम सिक्स पॉइंट्स हैं, तो इसलिए आप मोर लाइंस में जाएं। फिर यहाँ पे जो विड्थ का ऑप्शन होता है ना, उसको आप इंक्रीज़ करके देखें। अब जैसे आपके पास टेक्स्ट बहुत ज़्यादा है तो आप इसकी विड्थ को कम रख सकते हैं, या फिर आपको बहुत अच्छे से सिर्फ रोड को ही एनहांस करना है तो आप 50 के ऊपर कोई भी पॉइंट रख सकते हैं जिससे वो अच्छा दिखेगा। ठीक है, तो यहाँ पे 56, 55 कुछ भी रख दीजिए। ये अब बन गया मेरा एक रोड। अब ये जो हमने दूसरी लाइन ली थी इसे आप ऊपर की तरफ ले जाएं, या अगर रोड वाला लाइन नीचे है तो आप नीचे लाएं, सेंटर में इसे पोजीशन करें और इसे हम देंगे वाइट कलर। ठीक है, वन पॉइंट भी ठीक है, बट इसके फीचर्स एनहांस करने के लिए आप विड्थ को थ्री या फोर पॉइंट रख लीजिए, बट ऑब्वियसली ये डिपेंड करेगा कि आपका जो रोड है उसका विड्थ कितना था। जो डैश टाइप है उसमें आप डॉटेड डैश ले सकते हैं या फिर ये जो जिनमें ज़्यादा गैप है डैश, वैसा डैश ले सकते हैं। तो ये बन गया आपका बेसिक रोड। ठीक है, अब आपको माइलस्टोन्स या टाइम पॉइंट्स भी दिखाने हैं तो उसके लिए आप कोई भी शेप ले सकते हैं। यहाँ पे हम लोग फ्लैग शेप बनाने वाले हैं, सर्कल भी ले सकते हैं। तो फ्लैग बनाने के लिए हम लोग एक सीधी लाइन बनाएंगे और इस लाइन की विड्थ अगेन आप चेंज कर सकते हैं। तो यूजुअली रेक्टेंगल यूज़ नहीं करती हूँ मैं, आप रेक्टेंगल से भी बना सकते हैं, बट एक स्ट्रेट लाइन बना के आप उसकी विड्थ थोड़ी ज़्यादा रख दीजिए, आपको सेम ही फीचर मिलेगा।
अब हुआ ये कि ये बहुत ऊपर हो गया पूरा ज्योमेट्री, तो इसीलिए मैं सबको सिलेक्ट करके थोड़ा नीचे की तरफ शिफ्ट कर रही हूँ ताकि फ्लैग बने तो वो थोड़ा दिखे यहाँ पे। तो अब इसके हमने कॉपीज़ बना दिए, जैसे मान लीजिए तीन पॉइंट्स हैं तो ये तीन हो गए, पाँच है तो दो और पॉइंट्स बना दीजिए। शेप्स में ना एक्चुअली फ्लैग ऑलरेडी है, तो स्टार्स एंड बैनर्स में आप जाएं, कोई भी ले सकते हैं पॉइंट, बट अब क्योंकि फ्लैग बना रहे हैं तो हम वेवी वाला लेंगे और यहाँ पे आप उसे ड्रॉ कर दीजिए, तो ये आपका बन गया शेप। अब क्योंकि ब्लैक रोड है तो जितना भी ब्राइट कलर आप लेंगे वो चलेगा, मतलब जैसे यहाँ पे येलो अच्छा दिखेगा या पिंक हो गया या फ्लोरेसेंट भी ले लीजिए, कोई परवाह नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो तीन पॉइंट्स है तो ऐसे ही हो जाएगा, लेकिन अगर पांच बनाना चाहते हैं तो आप इस फ्लैग को कॉपी पेस्ट करके पॉइंट्स को इंक्रीज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। और अब टेक्स्ट लिखना है तो वो तो आप इंसर्ट में जाके टेक्स्ट टाइप कर दीजिए और उसका फॉन्ट वगैरह जैसा भी है आपके स्लाइड डिज़ाइन के हिसाब से उसका कलर और उसका साइज़ सब चेंज कर दीजिए। टाइमलाइन है तो जैसे ये डे, वीक, ईयर, मंथ कुछ भी हो सकता है या फिर कोई हेडिंग हो सकती है। तो एक बार रिपीट करते हैं, इंसर्ट में जाएं, शेप्स में जाएं और जो लाइंस हैं उसमें कर्व वाले पॉइंट को सिलेक्ट करें। अगर आपके पास कम पॉइंट्स हैं तो जैसे पहले बनाया था वैसे आप बना सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हैं तो आप इस तरह से रैंडम कर्व्स भी बना सकते हैं। जैसे पिछले वाले में मुझे पता था कि मैं स्क्वायर के हिसाब से क्लिक कर रही हूँ, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं बिल्कुल रैंडमली ड्रॉ कर रही हूँ, बट मैं एक चीज़ मेक श्योर कर रही हूँ कि नौ या दस पॉइंट मेरे यहाँ पे बन जाए, तो मैंने बस ऐसे ही रैंडम ट्विस्ट दिए हैं यहाँ पे। जो भी शेप बने आपकी एक ही बार में बन जाती है, जो भी बने उसकी आप एक कॉपी बना लीजिए और दोनों में से कोई भी एक लाइन को सिलेक्ट करके उसकी विड्थ कर दीजिए फिफ्टी या उसके ज़्यादा। और क्योंकि ये रोड है तो कलर आप ब्लैक का डार्कर शेड कोई भी ले लीजिए, ग्रे, ब्लैक कुछ भी। और जो दूसरा वाला लाइन था उसको आप वाइट या येलो भी ले सकते हैं, एक्चुअली येलो भी काफ़ी अच्छा दिखता है। उसकी विड्थ थोड़ी सी ज़्यादा कर दीजिए, जैसे two point five three four या फिर जो भी आपका रोड है उसके विड्थ के हिसाब से। और डैश टाइप को हम लोग डैश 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 कर देंगे, जो लाइन की कंटिन्यूटी है उसे ब्रेक कर देंगे। ग्रिड्स को आप ऑफ कर दीजिए क्योंकि ग्रिड का काम यहाँ पे हो चुका है। और अब बन गया आपका ये रोड। जैसे लास्ट वाले में हमारे पास पांच फ्लैग्स थे, इस बार हम ज़्यादा फ्लैग्स बना सकते हैं। तो वापस से फ्लैग ड्रॉ करने की जगह मैंने पिछले स्लाइड से कॉपी की है और अब आप देख सकते हैं कि ये हमारे यहाँ पे फ्लैग्स पोजीशन हो गए हैं। और ऑब्वियसली इसके आसपास जो आपके पास वाइट स्पेस है उसमें आप टेक्स्ट लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक ज़्यादा अच्छा लग रहा था तो मैंने इसे भी ब्लैक कर दिया। तो हमने देखे हैं दो डिज़ाइन, एक जिसमें पांच फ्लैग्स या पॉइंट्स हैं और एक जिसमें ऑलमोस्ट दस फ्लैग्स हैं हमारे पास, ठीक है। तो आप कोई भी तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं सिर्फ लाइंस को यूज़ करके। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए all the best and keep exploring PowerPoint. Bye bye.